नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज पुरानी पेंशन लागू करेंगे। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज कर्मचारी हित में बड़ा ऐलान करने वाले हैं। वे राज्य में एक बार फिर से पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने की घोषणा करेंगे। बता दें, इससे पहले राजस्थान और छत्तीसगढ़ ने पुरानी पेंशन स्कीम बहाल कर दिया है। राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में रविवार 26 जून को हो रहे पेंशन महासम्मेलन के मंच से हेमंत सोरेन यह अहम ऐलान करने वाले हैं। पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने की मांग को लेकर यहां सरकारी कर्मियों का पेंशन महासम्मेलन हो रहा है, जिसमें उड़ीसा, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश आदि राज्यों में पुरानी पेंशन योजना की मांग कर रहे कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधि शामिल हो रहे हैं। बताया गया है कि Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पेंशन महासम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हो रहे हैं। इस मौके पर राज्य में पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने की घोषणा वे कर सकते हैं। Jharkhand में 28 जून तक कई जगहों पर मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। वहीं 29 जून को राज्य के उत्तरी एवं पश्चिमी भाग में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। इसको लेकर मौसम केंद्र की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। बता दें, रांची, खूंटी, गुमला, लोहरदगा, लातेहार, पूर्वी एवं पश्चिमी सिंहभूम, पाकुड़, साहेबगंज, dumka, गोड्डा, जामताड़ा जिला में कुछ जगहों पर मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। वहीं पिछले 24 घंटे के अंदर राज्य में सबसे अधिक बारिश पूर्वी सिंहभूम के घाटशिला में बयासी मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। Jharkhand के हर पंचायत में प्लस टू स्कूल खोलने का फैसला। Jharkhand के प्रत्येक पंचायतों में एक एक स्कूल के रूप में अपग्रेड होंगे, जिसमें कक्षा एक से बारहवीं तक पढ़ाई होगी। इसमें वे सारी सुविधाएं होंगी जो निजी स्कूल में होती है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने दो दिवसीय समीक्षा बैठक के अंतिम दिन पंद्रह दिनों के भीतर इसे लेकर प्रस्ताव देने के निर्देश सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को दिए। वहीं दूसरे दिन माध्यमिक एवं प्राथमिक शिक्षा निदेशालय से जुड़ी योजनाओं व कार्यक्रमों की समीक्षा की। शिक्षा सचिव ने पदाधिकारियों से यह सुनिश्चित करने को कहा कि प्राथमिक से माध्यमिक या माध्यमिक से उच्च विद्यालय में जाने के क्रम में बच्चे ड्रॉप आउट न हो। जेएससीए स्टेडियम लीज विवाद हुआ खत्म। Jharkhand राज्य क्रिकेट एसोसिएशन और एचसीई के बीच 25 जून को एक ऐतिहासिक समझौता किया गया। इस समझौते के तहत लीज को लेकर चल रहे एचईसी के साथ तमाम विवादों का निपटारा भी कर दिया गया। जेएससीए में हुए इस ऐतिहासिक समझौते के समय जेएससीए के पूर्व अध्यक्ष अमिताभ चौधरी, वर्तमान अध्यक्ष संजय सहाय समेत तमाम पदाधिकारियों के साथ एचईसी की निदेशक मंडली मौजूद रही। इस समझौते के बाद अब जेएससीए और एचईसी के बीच जो भी विवाद कोर्ट में चल रहा था, उसे अब दोनों पक्षों की ओर से हल्फनामा दायर कर वापस ले लिया जाएगा।
श्रावणी मेले को लेकर डीसी की बैठक। श्रावणी मेले को लेकर बाबा बासुकीनाथ मंदिर स्थित सभागार में शनिवार को बैठक हुई। बैठक की अध्यक्षता डीसी रविशंकर शुक्ला ने की। बैठक में डीसी ने सभी विभागों को आपस में समन्वय बनाकर कार्य करने की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि बासुकीनाथ आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की कोई कठिनाई नहीं हो, यह हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। सभी विभाग कार्यों को ससमय पूरा कर ले, इसके लिए सभी विभागों को मिशन मोड में कार्य करने की जरूरत है। उन्होंने विद्युत विभाग को मेला क्षेत्र में कार्यों को पूरी तरह दुरुस्त कर लेने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि कार्य में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहे, इसका विशेष ध्यान रखें। एसपी कॉलेज रैगिंग मामले में 26 के खिलाफ मामला दर्ज। सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय के अंगीभूत एसपी कॉलेज के जूनियर छात्रों से रैगिंग मामले में नगर थाना पुलिस ने 26 नामजद समेत अन्य के खिलाफ मामला दर्ज किया है। पुलिस पीड़ित छात्रों की लिखित शिकायत पर नामजद आरोपित राली किस्कू, दिनेश टुडू, शिवचंद्र किस्कू, विश्वजीत सोरेन आदि पर मामला दर्ज किया है। 14 जुलाई से शुरू होगा सावन। हिंदू धर्म के कैलेंडर के अनुसार अभी आषाढ़ का महीना चल रहा है। इस बार आषाढ़ का महीना 13 जुलाई तक रहेगा। इसके बाद भगवान शिव की पूजा का महीना सावन शुरू होगा। बता दें, आषाढ़ महीने के स्वामी भगवान विष्णु होते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस महीने व्रत और उपवास करने से बीमारियां दूर होती है। आषाढ़ हिंदू कैलेंडर के अनुसार साल का चौथा महीना होता है। इसके बाद यानी पांचवा महीना सावन शुरू होता है। इस बार सावन का महीना 14 जुलाई से शुरू होगा। यह 12 अगस्त तक रहेगा। cm Hemant को धमकी देने वाले मामले में पुलिस ने किया खुलासा। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन की सुरक्षा में तैनात तीन डीएसपी के मोबाइल पर सीएम को मारने की धमकी देने के मामले में गोड्डा पुलिस ने नया खुलासा किया है। पुलिस का कहना है कि धमकी देने वाले का नाम शफीक खान है। वह अपनी प्रेमिका को पाने के लिए प्रेमिका के पिता के नाम पर तीनों डीएसपी को मैसेज भेजा था। पुलिस ने इस मामले में आरोपित शफीक खान को 5 जून को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। पुलिस की जांच में पता चला है कि 4 जून को तीनों डीएसपी के मोबाइल पर प्रेमिका के पिता मंगल भुइयां के अलावा संत भुइयां, श्याम भुइयां, आकाश महतो, रवि भुइयां और सुड्डू अंसारी के नाम से धमकी भरा मैसेज भेजा गया था। प्रतिबंधित पान मसाला कंपनियों के संचालकों को मिल रही धमकी। Jharkhand में पिछले दो साल से प्रतिबंधित ग्यारह पान मसाला ब्रांड कंपनियों के कई संचालक इन दिनों भयादोहन से परेशान हैं। उन्हें प्राथमिकी व कार्यवाही के नाम पर धमकाया जा रहा है। कुछ तो भयादोहन से दहशत में हैं तो कुछ जल्द ही न्यायालय की शरण में जाने का मन बना चुके हैं। उनका सीधा आरोप सामाजिक कार्यकर्ता, पुलिस व मीडिया से जुड़े कुछ लोगों पर है, जिन्होंने उन्हें भयादोहन करने की कोशिश की है। इसे लेकर पीड़ित निर्माताओं ने दिल्ली पुलिस, ईडी व सीबीआई में भी शिकायत की है और ऐसे गिरोह का पता लगाकर उनके खिलाफ कार्रवाई करने की गुहार लगाई है।
Jharkhand में हिंसक उत्पात मचा सकते हैं नक्सली, 26 जून से पुलिस अलर्ट। भाकपा माओवादी का दमन विरोधी सप्ताह 26 जून से 2 जुलाई तक प्रस्तावित है। इसे देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को अलर्ट कर दिया है। उन्हें नक्सल क्षेत्रों में अपनी गश्ती तेज करने और खुफिया तंत्र को सक्रिय करने का आदेश दिया गया है ताकि इस दमन विरोधी सप्ताह के दौरान नक्सली किसी बड़ी घटना को अंजाम न दे पाएँ। संबंधित जिलों के एसपी को पुलिस मुख्यालय ने निर्देश दिया है कि वे अपने रेल खंड, सुरक्षा बलों के कैंप, प्रतिष्ठान, संचार सेवा, सरकारी भवन आदि की सतत निगरानी करें। नक्सली यहां हमला कर सकते हैं, ऐसी आशंका है। मांडर उपचुनाव के नतीजे आज आठ बजे से मतगणना। Jharkhand के मांडर विधानसभा उपचुनाव के नतीजे आज घोषित किए जा रहे हैं। उपचुनाव की मतगणना आज रविवार को रांची के पंद्रह बाजार समिति परिसर में सुबह आठ बजे से शुरू होगी। मतगणना कार्य में कुल इक्यासी मतगणना कर्मियों को लगाया है। इसमें से तीस प्रतिशत कर्मियों को रिजर्व रखा गया है। मतगणना का कार्य तीन हॉल के इक्कीस टेबल पर किया जाएगा। बता दें, मांडर विधानसभा उपचुनाव में कुल चौदह प्रत्याशियों ने चुनाव लड़ा है। Jharkhand सरकार शिक्षकों को टैब देगी। Jharkhand के सरकारी प्राथमिक स्कूलों के शिक्षक बच्चों को मल्टीमीडिया के माध्यम से बच्चों का पठन पाठन करा सके, इसे लेकर राज्य सरकार उन्हें एक बार फिर टैब देगी। शिक्षक इसके माध्यम से राज्य सरकार द्वारा तैयार किए जा रही डिजिटल शैक्षणिक सामग्री का लाभ भी न केवल अपनी शिक्षण क्षमता के विकास में लगाएँगे, बल्कि बच्चों तक भी पहुंचाएँगे। टीचर रिसोर्स पैकेट के तहत कुल पंद्रह हज़ार सात सौ बासठ प्राथमिक स्कूलों के अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पैंतालीस शिक्षकों को टैब देने की तैयारी है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस पैकेज के लिए स्कूलों का चयन कर लिया है। प्रति टैब दस हज़ार रुपये खर्च होंगे। इसके लिए कुल अट्ठाईस पॉइंट नौ चार करोड़ रुपए की स्वीकृति मिली है। शिक्षकों का तबादला अगले वर्ष। सरकारी स्कूलों के शिक्षकों का अंतर जिला या उनके आवेदन पर सामान्य स्थानांतरण अब अगले साल जून जुलाई में ही हो पाएगा। फिलहाल राज्य सरकार स्कूलों की जरूरत के अनुसार स्वयं शिक्षकों का स्थानांतरण करेगी। इसके तहत स्कूलों में जरूरत से अधिक पदस्थापित शिक्षकों का स्थानांतरण दूसरे स्कूलों में किया जाएगा। यह स्थानांतरण इस साल नवंबर दिसंबर माह में होगा। हालाँकि स्थानांतरण की प्रक्रिया अभी ही शुरू होगी। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने स्थानांतरण नीति में संशोधन के बाद शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर एसओपी जारी किया है, जिसमें इससे संबंधित समय सीमा तय कर दी गई है। इसके तहत शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर जिला स्थापना समिति द्वारा जोन के अनुसार स्कूलों को इस साल 30 जून तक अधिसूचित करना है। निजी विश्वविद्यालयों की होगी जांच। राज्यपाल राज्यपाल रमेश बैस ने राज्य में स्थापित 16 निजी विश्वविद्यालय में उपलब्ध आधारभूत संरचनाओं की जांच की अनुमति प्रदान कर दी है। उच्च शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता वाली कमेटी विश्वविद्यालयों की जांच करेगी। हालाँकि राज्यपाल ने छात्र हित में जांच रिपोर्ट आने तक नामांकन पर रोक नहीं लगाने के निर्देश राज्य सरकार को दिए हैं। राज्य सरकार ने निजी विश्वविद्यालय की जाँच होने तक नए सत्र में नामांकन पर रोक लगाने की अनुशंसा की थी।
अग्निपथ के खिलाफ कांग्रेस का विरोध। कांग्रेस ने तीनों सेनाओं में भर्ती की नई अग्निपथ योजना पर अपने विरोध को तेज करने का फैसला किया है। इस कोशिश के तहत पार्टी रविवार को 20 राज्यों में अपने नेताओं को भेजकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। इस दौरान अग्निवीर के रूप में सेना में भर्ती की प्रक्रिया पर सवाल उठाते हुए इसे राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए घातक बताया जाएगा। अग्निपथ योजना की वापसी की मांग कर रही कांग्रेस का इसके खिलाफ यह पहला बड़ा राजनीतिक अभियान होगा। अग्निवीर भर्ती योजना के खिलाफ कांग्रेस की रविवार को होने वाली यह प्रेस कॉन्फ्रेंस लखनऊ, पटना से लेकर चेन्नई और मुंबई तक होगी। राष्ट्रपति पद की कैंडिडेट द्रौपदी मुर्मू ने सीएम हेमंत से मांगा जेएमएम का समर्थन। एनडीए की राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू ने शनिवार को Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन से बातचीत की। इस दौरान उन्होंने झामुमो द्वारा समर्थन देने का आग्रह किया। न्यूज एजेंसी एएनआई के अनुसार द्रौपदी मुर्मू ने हेमंत सोरेन से बातचीत में झामुमो द्वारा समर्थन देने का आग्रह किया है। आपको बता दें कि इससे पहले झामुमो ने राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन को लेकर बैठक की थी। इसमें दिसोम गुरु व झामुमो के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन निर्णय लेने के लिए अधिकृत किए गए हैं। रांची डीसी की फेक व्हाट्सएप आईडी। Jharkhand में साइबर अपराध के मामले थम नहीं रहे। एक की गुत्थी सुलझ नहीं पाती कि दूसरी घटना को अपराधी अंजाम दे दे रहे हैं। अब तक कई अधिकारियों की फेक आईडी बना चुके साइबर क्रिमिनल का दुस्साहस। इनके द्वारा अब रांची के जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त छवि रंजन के नाम से फेक व्हाट्सएप आईडी बनाई गई है। इस फेक व्हाट्सएप आईडी से लोगों को गुमराह किया जा रहा है। उपायुक्त ने लोगों से अपील की है कि अगर इस फेक आईडी से आपसे संपर्क किया जाता है तो किसी भी तरह के झांसे में न आए। प्रशासन द्वारा इस मामले की सूचना पुलिस अधीक्षक कार्यालय को दी गई है। 11 जुलाई से शुरू होगा नेतरहाट आवासीय विद्यालय के सेलेक्टेड स्टूडेंट का मेडिकल टेस्ट। देश के प्रतिष्ठित आवासीय विद्यालय में से एक नेतरहाट आवासीय विद्यालय के वर्तमान एकेडमिक ईयर में एडमिशन के लिए चयनित स्टूडेंट का मेडिकल टेस्ट कराया जाएगा। यह टेस्ट रांची सदर अस्पताल की टीम करेगी। इसे लेकर शेड्यूल और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। जिन स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है वे स्कूल वेबसाइट पर दिए गए लिस्ट से अपने मेडिकल टेस्ट का शेड्यूल देख सकते हैं। मेडिकल टेस्ट की प्रक्रिया 11 जुलाई से शुरू हो रही है। Jharkhand में कोरोना के एक सौ इक्यावन मामले। Jharkhand में कोरोना के मामले में इजाफा हो रहा है, साथ ही एक्टिव केस भी बढ़ रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के मुताबिक राज्य में कोरोना के एक्टिव केस एक सौ इक्यावन हैं। वहीं राजधानी रांची की बात करें तो यहाँ एक्टिव मरीजों की संख्या बानवे है। बता दें शुक्रवार तीस नए मरीज सामने आए हैं। इसमें सर्वाधिक मरीज रांची जिले से हैं। रांची में शुक्रवार को कोरोना के ग्यारह नए मरीज सामने आए थे।
Jharkhand में निःशक्तों व विद्यार्थियों को मिलेगी वोकेशनल ट्रेनिंग, पच्चीस सौ रुपये छात्रवृत्ति प्रति माह। Jharkhand के निःशक्त व्यक्तियों और विद्यार्थियों को कौशल युक्त बनाने के लिए अब वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके तहत पच्चीस सौ रुपये की छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसकी ट्रेनिंग एक साल की होगी। केंद्रीय श्रम विभाग के संयुक्त निदेशक डॉक्टर अकीब जावेद ने ए आई सी टी ई और यू जी सी के माध्यम से सभी संस्थानों को पत्र भेजकर इसकी जानकारी दी है। धन्यवाद।